Merry Christmas को उतना रिकग्निशन नहीं मिलेगा जितना ये डिजर्व करती है। एंड इसका मतलब फिल्म की क्वालिटी से नहीं है, इसका मतलब सिर्फ ये है जिन movies के साथ इसको रिलीज करा गया है इसका लक बहुत ही खराब है यार, क्योंकि पहले जब ये 15 जनवरी को रिलीज होने वाली थी तो उसके एक हफ्ते बाद ही डंकी और सलार दो बहुत ही ज्यादा appreciated and much awaited movies आने वाली थी। तो वहां पर इसकी रिलीज डेट को पुश किया गया 12 जनवरी को एंड 12 जनवरी को भी यानी कि आज इतनी सारी बहुत ही ज्यादा मच अवेटेड movies रिलीज हुई हैं एंड सभी movies over the top and action sequences से भरी हुई है। वहीं पर जो Merry Christmas है ये बहुत ही स्लो बर्न वाली movie है एंड कुछ भी over the top and wow factor वाले सीन्स इसके अंदर नहीं है, तो इस वजह से काफी सारे लोग इस फिल्म से डिस्कनेक्ट हो सकते हैं। तो ये बेस्ड है फ्रेडरिक डार्ट्स के एक नॉवल पर जिसका नाम है ले मॉन्टे चार्ज और इसके डायरेक्टर हैं Sriram Raghavan जिनकी लास्ट फिल्म थी अंधाधुन एंड वो एक कल्ट क्लासिक है, उसको लोग बहुत ज्यादा पसंद करते हैं उसकी स्टोरी के लिए और स्पेशली उसकी एंडिंग के लिए, मिस्टीरियस एंडिंग के लिए। It is a slow burn. ये movie आपको खुद कहती है कि भाई sit back, relax, grab your popcorn और सिर्फ इन दो कैरेक्टर्स के साथ आप इस पूरी जर्नी पर चले जाओ। ये फिल्म कहीं पर भी बहुत ज्यादा चीजें करने का ट्राई नहीं करती, बहुत सिंपल स्टोरी है, बहुत लीनियर वे में स्टोरी चलती रहती है, जो सिनेमैटिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो बहुत अच्छा है। लेकिन आज के समय में जहां भाई हमारे अटेंशन स्पैन इतने ज्यादा खराब हो चुके हैं, वहां पर इतनी स्लो movie देखना हर किसी के लिए पॉसिबल नहीं है। और वो मैंने खुद भी देखा, क्योंकि यार जिस थिएटर में बैठकर मैं देख रहा था, मेरे और मेरे भाई के अलावा सिर्फ 3 लोग थे एंड वहीं पर जहां बराबर में हनुमान movie का शो चल रहा था, जो थिएटर था वो ऑलमोस्ट 75% फुल था। लोग इसको अंधाधुन से कंपेयर जरूर करके देखेंगे बिकॉज ये सेम डायरेक्टर ने बनाई है, Sriram Raghavan ने, बट इसके अंदर ना वो over the top sequences and वो वाव फैक्टर वाले ना सीन्स नहीं है। वो सीन्स आपको देखने के लिए मिलते हैं लेकिन वो आते हैं और चले जाते हैं, एकदम से ऐसा शॉकिंग रिवील नहीं होता। आप उनके बारे में सोचोगे जरूर ये ऐसा हुआ क्यों, वो वाले सीन्स वो वाले फैक्टर इसके अंदर है, लेकिन वो बहुत ही सटल है। और Sriram Raghavan की इस चॉइस के लिए मैं उनको अप्रिशिएट तो करता हूं, मैं उनकी रिस्पेक्ट करता हूं उनकी चॉइस की, बट जो मुझे लगता है ना कि जिन movies के साथ इसको रिलीज करा गया है ना यार, वो बहुत ही ज्यादा एक्शन सीक्वेंसेस, बहुत फास्ट कट्स के साथ भरी हुई है, तो इस समय पर इतनी स्लो बर्न वाली movie देना बहुत रिस्की मूव लगा मुझे। लेट्स सी व्हाट हैपन्स। मैं तो ये चाहता हूं कि इस फिल्म को और रिकग्निशन मिले बिकॉज ये बहुत अच्छी movie है यार, बट लेकिन आपको इसके लिए माइंडसेट ना एक अलग रख के जाना पड़ेगा। आप इसमें ये एक्सपेक्ट करके मत जाना कि आपको अंधाधुन जैसी कोई चीजें देखने के लिए मिलेंगी, आपको वाव फैक्टर देखने के लिए मिलेगा, लेकिन एक्सपेक्ट मत करना कि बहुत जल्दी जल्दी आपके सामने चीजें फोल्ड होंगी। बहुत आराम से movie चलती है एंड अपना टाइम लेती है। ये बहुत ही ज्यादा कैरेक्टर ड्रिवन स्टोरी है, आपको कहीं पर भी ये नहीं लगेगा कि ये हीरो एंड हीरोइंस हैं। It is a character driven story जिसमें हर एक कैरेक्टर बहुत यूनिक है। ये फिल्म एक नाइट में सेट है जहां पर एल्बर्ट, जो कि Vijay Sethupathi का कैरेक्टर है, वो 7 सालों के बाद अपने घर बॉम्बे वापस आता है, जहां पर आकर उसको ये पता चलता है अब उसकी माँ की डेथ हो चुकी है। तो वो ऐसे ही बॉम्बे में घूमने निकल जाता है। क्रिसमस की ईव होती है एंड वो एक बहुत ही फैंसी एंड लैविश रेस्टोरेंट में जाता है खाना खाने। वहां पर उसकी मुलाकात होती है Katrina Kaif के कैरेक्टर से, जो कि अपनी डेट पर आई हुई होती है और वो अपनी बेटी को लेकर आती है। तो जिस बंदे के साथ वो डेट पर आई होती है वो इस चीज को देखकर वहां से भाग जाता है। अब वहां पर उन दोनों के बीच में मुलाकात होती है।
वो एक सिनेमा हॉल में जाते हैं, वहां पर फिल्म देखते हैं और उसके बाद वो दोनों मरिया के घर चले जाते हैं, जो कि Katrina Kaif का कैरेक्टर होता है। अब जब वो दोनों घर पहुंच जाते हैं तो जो एल्बर्ट का कैरेक्टर है वो अपने आप को खुद एक क्राइम सीन में फंसा हुआ पाता है। तो वहां से भागने के बजाय वो डिसाइड करता है कि मैं मरिया की हेल्प करूंगा, ऑब्वियसली नहीं तो स्टोरी आगे ही नहीं बढ़ पाती। एंड फिर क्या क्या चीजें अनफोल्ड होती हैं ये देखने के लिए आपको फिल्म देखनी पड़ेगी। एंड ये चीज होते होते ना इस पॉइंट तक आते आते ऑलमोस्ट फिल्म का इंटरवल बहुत पास आ जाता है। और इंटरवल भी मैं कहूँ ना तो यार बहुत एब्रप्ट लगा मुझे। मैंने ऐसा सुना था कि शायद इस movie के अंदर इंटरवल नहीं होने वाला है, और मैं शायद इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि यार मैंने इस movie का ना तो trailer देखा ना मैंने कोई उसकी न्यूज फॉलो करी, बट मुझे सिर्फ इतना पता था कि ये Sriram Raghavan की movie होने वाली है एंड इसके अंदर Katrina Kaif एंड Vijay Sethupathi होने वाली है। भाई बहुत डिफिकल्ट था अपने आप को रोक के रखना इस समय में जब आपके सामने इतने सारे trailer, स्पॉयलर्स, ये सब चीजें आती रहती हैं, तो बहुत मुश्किल था खुद को रोकना। लेकिन मैंने काफी टाइम के बाद ना एक एक्सपेरिमेंट करा कि ना, ना तो मैं trailer देखूंगा ना मैं movie के बारे में कोई रिसर्च करूंगा, मैं जाऊंगा और ऐसे ही movie का एक्सपीरियंस करूंगा कि देखते हैं यार क्या होता है। इस फिल्म के अंदर आपको एक बहुत ही बढ़िया रेट्रो वाइब्स देखने के लिए मिलती हैं बॉम्बे की, एंड आपको एल्फ्रेड हिचकॉक की भी बहुत सारी वाइब्स देखने के लिए मिलेंगी। देखो मैंने उनकी बहुत सारी movies नहीं देखी हैं, but some of the movies मैंने उनकी देखी हैं एंड उनकी वाइब का मुझे पता है वो किस तरीके से movies बनाते हैं। मैं एग्जैक्टली नहीं बता सकता आपको फ्रेम करके सेंटेंसेस या फिर सीन के हिसाब से नहीं बता सकता कि ये सीन इस वाली एल्फ्रेड हिचकॉक की movie से इंस्पायर्ड है, बट मैं समझ रहा था कि काफी सारे सीक्वेंसेस एंड फ्रेम्स इंस्पायर्ड थे हिचकॉक से। जो एक classical music and retro vibes and जो रेट्रो बॉम्बे वाली फील थी ना, वो एक दूसरे को अप्रिशिएट कर रहे थे, एक साथ होकर चल रहे थे। एक बार फिर मैं आपको याद दिला दूं, it is a slow burn. Andhadhun वाली चीजें एक्सपेक्ट करके मत जाना, नहीं तो डिसअपॉइंट जरूर होगे। मैं देख रहा था मेरे आसपास जो लोग बैठे हुए थे वो इस तरीके से डिसअपॉइंट हो रहे थे। मेरा खुद का भाई, उसको देखो इतनी स्लो movies देखने की आदत नहीं है, तो वो भी कई बार अपना फोन निकाल कर Instagram स्क्रॉल करने लगा था। तो ये चीज ध्यान में रख के जाना, नहीं तो भाई आप इसका नेटफ्लिक्स पर आने का भी वेट कर सकते हो। बट फिर भी मैं चाहूंगा कुछ अगर अलग देखना चाहते हो ना, ऐसा देखना चाहते हो जो बहुत कैरेक्टर ड्रिवन स्टोरी हो, आप दोनों कैरेक्टर्स के साथ इन्वेस्ट हो सको और एक अच्छी आपको मर्डर मिस्ट्री देखने के लिए मिले, तो इस फिल्म को जरूर देखने जाना। मेरी तरफ से तो रिकमेंडेड है। अगर आपने movie देखी है तो कमेंट करके बताओ आपको कैसी लगी है एंड वीडियो कैसी लगी है वो भी कमेंट करके बता सकते हो। वीडियो को लाइक जरूर करना। किलर सूप का review आज शाम को या कल सुबह को आ जाएगा, तो उसके लिए सब्सक्राइब कर लेना। एंड हाँ, कैप्टन मिलर का भी review आने वाला है कल, तो उसके लिए भी सब्सक्राइब कर लेना। तो thank you for watching, bye bye.